Hey guys welcome back to my YouTube channel. हमारा Singh intern All India Institute of Medical Science New Delhi. और इस वीडियो में यार बहुत सिंपल सा फंडा मैं बताना चाहता हूँ सभी नीट एस्पिरेंट जो 2022 में बैठने वाले कि उन्हें कब तक अपने syllabus का डेडलाइन टारगेट करना चाहिए, ठीक है, कब तक उन्हें अपना syllabus कंप्लीट कर देना चाहिए। आप जानते हो आपकी नीट की डेट ऑलमोस्ट आने वाली है, ठीक है, क्योंकि सीबीएसई का आपका ट्वेंटी सिक्स अप्रैल का डेट आ गया टर्म टू का, ठीक है। तो नीट की डेट्स भी आप ऑलमोस्ट स्पेकुलेट कर सकते हो। कुछ लोग कह रहे हैं जुलाई, कुछ लोग अगस्त, पर मैं कह रहा हूँ यार तुमसे, ठीक है, कि तुम डेट कुछ भी पड़े नीट की, अपना syllabus तुम कंफर्टेबली याद रखो, comfortably with optimum amount of time अपने आप को देते हुए syllabus कंप्लीशन का, बिना हरी मचाए हुए, हड़बड़ी मचाए हुए, तुम जून एंड तक syllabus कंप्लीट कर सकते हो। और मार्क माई वर्ड, अगर तुम जून एंड तक syllabus कंप्लीट कर लिया ना, उसके बाद जितना तुम्हें सब समय मिलेगा, एनटीए तुम्हारा अगस्त में अगस्त में कराए, जुलाई एंड में कराए, सितंबर में कराए, तुम्हारे पास वो प्राइम टाइम जो होता है ना एग्जाम से पहले का, वो तुम्हारे पास Revision का होगा, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ प्लीज़ आप टारगेट करो, अगर आपको अच्छा करना है इस बार NEET 2022 में, तो अपने सीनियर जैसे गलती मत करो कि एंड तक अपने syllabus को कंप्लीट करने में ही लगे हुए, Revision तो पता नहीं दूर की बात, ठीक है, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल कॉन्सेप्ट हो गया Revision की, पता ही नहीं कब करने वाले, अभी तो syllabus ही खत्म नहीं हुआ। नहीं, तुम्हारे पास ऑप्टिमम टाइम है, ठीक है। अभी भी तुम जो मेरे से सवाल पूछते रहते हो ना, भैया अभी भी मैं लगूँ तो मैं क्या नीट क्रैक कर सकता हूँ, अच्छा कॉलेज हासिल कर सकता हूँ, कर सकते हो भाई, बिलीव इन योरसेल्फ, मेरे ग्रीन सिग्नल का वेट मत करो, तुम कर सकते हो, ठीक है। साढ़े चार महीने का भी तुम्हारे पास समय है, जून एंड तक टारगेट करो, syllabus तुम खत्म कर लोगे। हर जगह ये डेडलाइन मेंशन कर दो, मम्मी पापा को बता दो, अपने टीचर को बता दो, तुम मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो, कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो, अपने सामने बड़ा बड़ा लिख दो कि जून एंड तक तुम्हें syllabus कंप्लीट करना और कंफर्टेबली हो जाएगा। साढ़े चार महीने है तुम्हारे पास, ठीक है। और तुम अपना प्लान आउट करना शुरू करो यार। तुम एक बार डिसाइड कर लिए तुम यहाँ पे हो, यहाँ जून एंड है, तुम्हें syllabus कंप्लीट करना है। एनटीए जो है इसके बाद कभी डेट देगा, अगर इस पॉइंट पे डेट दे रहा है, ये जो तुम्हारे पास टाइम है ये तुम्हारा Revision मोड वाला टाइम होगा, यहाँ पे तुम रिवाइज कर रहे होगे चीज़ें, ठीक। और रिवाइज करते समय भी तुम्हें क्या लग रहा है यार, तुम्हें गलतियाँ नहीं मिलेंगी, तुम पहली बार में सब कुछ परफेक्ट कर लोगे, नहीं यार, रिवाइज करते समय तुम्हें लाखों गलतियाँ मिलेंगी और उनको करेक्ट करने के लिए समय चाहिए। और अगर एंड में तुम syllabus ही कंप्लीट करते रह जाओगे, ठीक है, अभी अगर तुम एज्यूम कर ली कि अगस्त में पेपर है तो अगस्त तक टारगेट करते हैं ना syllabus कंप्लीट करने का, तो तुम Revision में क्या गलतियां सुधारोगे और मार्क्स उतने ही रह जाएंगे तुम्हारे जब रिवाइज ही नहीं ढंग से कर पाओगे। यही 580 520 पे रह जाओगे और सिलेक्शन नहीं ले पाओगे, ठीक है। तो टारगेट करो जून एंड, और उसके बाद तुम पूरे Revision में रहोगे जब तक एनटीए का डेट आता है। एनटीए का जो डेट आएगा माइनस जो जून एंड है, ठीक है, जो टाइम पीरियड है ना, वो तुम्हारा बोनस पीरियड है जिसमें तुम मेहनत करके रिजल्ट अच्छा से अच्छा लाने की कोशिश करोगे, क्योंकि तुम Revision मोड में रहोगे उस वक्त। और मैं बता रहा हूँ, मैं पर्सनली कितने ढेर सारे अभी टॉपर्स हैं जो six fifty six seventy six eighty plus secure कर रहे हैं। कुछ सेवन हंड्रेड वाले भी जो मेरे कॉन्टैक्ट में इंस्टाग्राम पे, कुछ मेरे टेस्ट सीरीज़ के खुद के स्टूडेंट है जो मेरे कॉन्टैक्ट में है, और वो बंदे जो है ना यार, मैं बता रहा हूँ, वो much before June syllabus complete कर लेंगे कंफर्टेबली। मैं तुम्हें हरी करने को नहीं बोल रहा हूँ, अगर तुम्हारे नंबर कम आ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि एक महीने का टारगेट रख लिया syllabus कंप्लीट करने का, क्रैम नहीं करना है। कंसेप्चुलाइज करते हुए आराम से तुम जून एंड तक syllabus कर लोगे, उसके बाद तुम्हें तुम्हारे पास कम से कम एक महीना रहेगा। अगर जुलाई एंड की भी डेट पड़ती है ना, एक महीना रहेगा रिवाइज करने का, बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में रहोगे तुम, ठीक है। तो याद रखना यार, एक लाइन याद रख लो, गांठ बना लो इस वीडियो से जो तुम ले जाने वाले हो, कि ना तुम इतने समझदार हो ना वो इतने बेवकूफ़। तुम इतने समझदार नहीं हो, इसका मतलब ये है कि तुम जो हो अगर सोच रहे हो कि आज के डेट में तुम बहुत ज़्यादा syllabus प्रिपेयर करके नहीं रखे हो, तुम्हारा लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग अच्छा नहीं है, तुम्हारा तुम the rate of understanding things, किस रेट पे तुम चीज़ें समझते हो, एब्जॉर्ब करते हो, कंसेप्चुलाइज करते हो, अगर वो अच्छा नहीं तो अचानक से तुम समझदार नहीं हो जाओगे कि लास्ट के एक महीने में तुम खींच के पूरा फोड़ के फिर पेपर आ जाओगे, नहीं होगा ऐसा। ना वो बंदे जो अभी अच्छा कर रहे हैं वो बेवकूफ़ है कि एंड में मेहनत करना छोड़ देंगे, नहीं, वो भी मेहनत करते रहेंगे एंड में, ठीक है, और तुम भी करोगे, पर तुम अगर अभी से ज़्यादा मेहनत नहीं की तो definitely you gonna fall back in the race, ठीक है। तो ये बात तो अपने दिमाग में बैठा लो, जहन में बैठा लो। और तुमसे अगर अभी पढ़ाई नहीं हो रही है तो यार आओ साथ में बैठ करके पढ़ते हैं, तुम पूछ लो अभी कमेंट सेक्शन में देखना कितने स्टूडेंट तुम्हें बोलेंगे, और जो स्टूडेंट लाइव रहते हैं ना मेरे साथ स्टडी विथ मी सेशन में, कमेंट सेक्शन में बताओ कितना इफेक्टिव होता है वो स्टडी विथ मी सेशन। लोग छः छः घंटे आठ आठ घंटे बैठ करके मेरे साथ सेटिंग कैपेसिटी बिल्ड कर रहे हैं, तुम भी वो चीज़ कर सकते हो, ठीक है। कुछ तुम्हारा जा नहीं रहा है, बस तुम्हें Telegram channel AIIMSONIANARS join करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। स्टडी विथ मी सेशन वहाँ से ज्वाइन करो, लिंक डाल देता हूँ, लाइव भी जाता है यूट्यूब पे study with me session stream हो रहा होता है, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन पे क्लिक कर लो, तुम्हें नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। और तुम बैठो मेरे साथ पढ़ने, तुम्हें खुद फील होगा तुम बहुत syllabus कंप्लीट कर पा रहे हो। एक बार सिटिंग कैपेसिटी बन जाएगी, खुद ब खुद तुम you know you start taking off, ठीक है, तुम्हारी प्लेन टेक ऑफ कर लेगी, ठीक। और तुम्हें अगर Telegram channel पे स्टडी विथ मी सेशन नहीं ज्वाइन करना, कोई बात नहीं यार, तुम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में क्वेश्चन डाल रहा हूँ तुम्हारे लिए, ठीक। Question bank अवेलेबल है तुम्हारे पास, नाइन्टी परसेंट वो फ्री है, टेस्ट सीरीज तुम्हारे लिए नाइन्टी परसेंट फ्री है, सिर्फ और सिर्फ सोल्यूशन पेड है। Link test series, high yield test series जो है और हाई यील्ड Question bank मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देता हूँ, तुम जाओ क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, टेस्ट सीरीज देना शुरू करो, ठीक। स्टूडेंट पूछते हैं कितने you know समय पे टेस्ट देना चाहिए, आई आई वुड रिकमेंड अभी तुम एवरी फिफ्टीन डेज टेस्ट दो, ठीक है, और एवरी वीक का अपना टारगेट सेट करो तुम्हें क्या पढ़ना है, और एवरी फिफ्टीन डेज पे टेस्ट दो। आगे चल करके अभी एवरी फिफ्टीन डेज पे मैं टेस्ट अपलोड कर रहा हूँ, आगे चल करके तुम्हारे लिए मैं every seven day test upload करना शुरू करूँगा अपनी Telegram channel AIIMSONIANARS पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लो, ठीक है। और याद रखना यार, अगर तुम अभी डेडलाइन ये जून एंड वाला अचीव कर लेते हो ना, तुम बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में रहोगे एंड में जा करके, ठीक है? सो ये अपने दिमाग में बैठा लो, जून एंड तुम्हारी डेडलाइन है, syllabus कंप्लीट कर लेना है और उसके बाद तुम आराम से अपना रिवाइज कर पाओगे, ठीक? और आ, मैं ये बोलूँगा जो स्टूडेंट जिनको रेजिस्टेंस फील हो रही होती है ना पढ़ाई करने में, और जब भी उनको you know अपने टेस्ट सीरीज़ में नंबर कम आ रहे होते हैं तो फील होता है यार गिव अप कर देते हैं और मेहनत नहीं करते हैं, चिल है, कम नंबर आ गए तो क्या होगा। नहीं, एक वॉल कॉन्सेप्ट अडॉप्ट कर लो आज इसी वक्त से। वॉल कॉन्सेप्ट क्या है? सिंपल सा ये है, मैंने रॉक से सीखा, ड्वेन जॉनसन, आप जानते ही होंगे। सिंपल सा उसका ये कॉन्सेप्ट रहता है कि अगर ये बंदा खड़ा है, ठीक है, ओके, अगर ये बंदा खड़ा है उसके पीछे एक वॉल है, वो बंदा जिस लेवल पे जा रहा है ना उसके पीछे ये वॉल आगे बढ़ती जा रही है, ठीक है। आप जैसे जैसे नेक्स्ट लेवल पे जाते जाओगे आपके पीछे ये वॉल आगे आपके साथ बढ़ती जाएगी, आप इससे पीछे तो जा ही नहीं सकते, you can not go back, the only way is forward, आपको आगे ही बढ़ना है, आप पीछे नहीं जा सकते। ऑलवेज अज्यूम कि आप कभी भी पैर पीछे नहीं खींच सकते, चाहे जितनी भी मुश्किल हो। आपने अपना गोल डिसाइड कर लिया, अपना एम्बिशन सेट कर लिया, you have to stick to it, आप पीछे नहीं जा सकते हो, ठीक। और गिव मी अ चांस यार, ठीक है, मैं आपको बोलूँगा give me a chance, I will help you work hard. एक चीज़ जो हम इंश्योर कर सकते हैं जो हमारे कंट्रोल में है वो है टाइम यूटिलाइजेशन और क्वालिटी ऑफ टाइम देना अपने पढ़ाई को और मेहनत करना। ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारे हाथ में। फाइनल रिजल्ट क्या आएगा हमारे हाथ में नहीं, नीट का एनटीए का डेट क्या आएगा हमें नहीं मालूम। अभी हम मेहनत कर सकते हैं, let me help you, study with me session join करो, साथ में बैठ करके पढ़ते हैं। बाकी स्टूडेंट को तुम पढ़ते हुए देखोगे, खुद तुम्हें अंदर से वाइब आएगी यार, ठीक है, अंदर से स्पार्क आएगा कि यार मैं भी मेहनत करता हूँ और मैं भी अच्छा कर सकता हूँ, दैट्स इट, ठीक है। So all the best guys, keep hustling. I think आप समझ गए होगे, ठीक ना, तुम इतने समझदार हो ना वो इतने बेवकूफ़ है, ठीक है। तो मेहनत करते रहो, जान लगा दो वरना जाने दो। All the best guys.